Ram Manohar Lohia भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के एक कार्यकर्ता और एक समाजवादी राजनीतिक नेता थे। भारत में ब्रिटिश शासन के अंतिम चरण के दौरान उन्होंने कांग्रेस रेडियो के साथ काम किया, जो 1942 तक बॉम्बे के विभिन्न स्थानों से गुप्त रूप से प्रसारित होता था। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है नीतीश पांडे और ये एक पर्सनैलिटीज वीडियो की सीरीज है, जिसमें हर एक पर्सनैलिटी पे मैं आपको बताऊंगा। ये बहुत ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आई रिक्वेस्ट एवरीवन कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें। आप इस चैनल पे यूपीएससी रिलेटेड सब्जेक्ट्स को भी पढ़ सकते हैं, जिनके प्लेलिस्ट हम लोगों ने बनाया है। ये सारा कंटेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है। जो भी सीरियस यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं वो वाइस सर को कांटेक्ट कर सकते हैं on Watsapp 7200681675 test series और Foundational Videos के लिए। अर्ली लाइफ। Ram Manohar Lohia का जन्म 23 मार्च 1910 को उत्तर प्रदेश के अकबरपुर में एक बनिया परिवार में हुआ था। 1912 में उनकी मां की मृत्यु हो गई जब वह सिर्फ दो साल के थे और बाद में उनका पालन पोषण उनके पिता हीरा लाल ने किया, जिन्होंने कभी दोबारा शादी नहीं की। 1918 में वे अपने पिता के साथ बॉम्बे गए, जहां उन्होंने अपनी हाई स्कूल की शिक्षा पूरी की। उन्होंने 1927 में अपने स्कूल की मैट्रिक परीक्षा के प्रथम स्थान प्राप्त करने के बाद इंटरमीडिएट और काम पूरा करने के लिए बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में भाग लिया। फिर उन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय के तहत विद्यासागर कॉलेज में प्रवेश लिया और उन्नीस सौ उनतीस में उन्होंने बीए की डिग्री हासिल की। उन्होंने ब्रिटिश दर्शन के बारे में अपने मंद दृष्टिकोण को व्यक्त करने के लिए ब्रिटेन में शैक्षणिक संस्थानों पर इसे चुने गए चुने हुए फ्रेडरिक विलियम विश्वविद्यालय में भाग लेने का फैसला किया। उन्होंने जल्द ही जर्मन सीख ली और उन्नीस सौ उनतीस से 1933 तक डॉक्टरेट छात्र के रूप में अपने प्रमुख विषयों के रूप में राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था का अध्ययन करते हुए अपने उत्कृष्ट शैक्षणिक प्रदर्शन के आधार पर वित्तीय सहायता प्राप्त की। National movement. Lohia Congress Socialist Party के संस्थापकों में से एक थे और इसके मुखपत्र कांग्रेस सोशलिस्ट के संपादक थे। 1936 में उन्हें जवाहरलाल नेहरू द्वारा अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी, कांग्रेस पार्टी के सर्वोच्च निकाय के विदेश विभाग के सचिव के रूप में चुना गया था।
1938 में जब उन्होंने यह ज़िम्मेदारी छोड़ी, तब तक लोहिया ने कांग्रेस के गांधीवादी नेतृत्व और सीएसपी में शामिल होने वाले कम्युनिस्ट के पदों की आलोचनात्मक जाँच करके अपना राजनीतिक दृष्टिकोण विकसित करना शुरू कर दिया था। जून 1940 में उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया और युद्ध विरोधी भाषण देने के लिए दो साल की जेल की सजा सुनाई गई। 1941 के अंत तक पहले ही रिहा कर दिया गया। लोहिया केंद्रीय निदेशालय के प्रमुख व्यक्तियों में से एक बन गए, जिन्होंने अगस्त 1942 में गांधी द्वारा शुरू किए गए भारत भारत छोड़ो विद्रोह को संगठित करने की कोशिश की। मई 1944 में उन्हें कैद किया गया और लाहौर किले में यातनाएँ दी गईं। अंतिम उच्च सुरक्षा कैदियों में से एक के रूप में लोहिया जयप्रकाश नारायण के साथ 11 अप्रैल 1946 को रिहा हुए। उन्होंने ही सप्त क्रांति का विचार दिया था। Later political career. Congress socialist party के सदस्य के रूप में लोहिया उस पार्टी में शामिल हो गए जब उसने कांग्रेस छोड़ दी। वह उन्नीस सौ बावन में किसान मजदूर प्रजा पार्टी के साथ मिलकर प्रजा सोशलिस्ट पार्टी बनाने के लिए सोशलिस्ट पार्टी के सदस्य बने रहे। नई पार्टी से नाखुश लोहिया ने 1956 में सोशलिस्ट पार्टी के सुधार के लिए उसे उससे अलग हो गए। वह फूलपुर में उन्नीस सौ बासठ के आम चुनाव में नेहरू से हार गए। उन्नीस में फारूखाबाद में उपचुनाव के बाद लोहिया लोकसभा के सदस्य बने और 1965 में सोशलिस्ट पार्टी को संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी के रैंक में मिला दिया। दो समाजवादी गुटों का कई बार विलय, विभाजन और पुनः विलय हुआ। उन्नीस सौ सड़सठ में लोहिया ने उत्तर प्रदेश में पहली गैर कांग्रेस सरकार के गठन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस गठबंधन का गठन लोहिया और भारतीय जनसंघ के नेता नानाजी देशमुख ने किया था। उन्होंने कन्नौज से उन्नीस सौ सड़सठ का लोकसभा चुनाव जीता, लेकिन कुछ महीनों बाद उनकी मृत्यु हो गई। ये थी राम मनोहर लोहिया जी की जीवनी। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो इसलिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।